मारूफ भारतीय अदाकार Prabhas और अदाकारा दीपिका पादुकोण की साइंस फिक्शन फिल्म kalki 2898 AD भारतीय सिनेमा की महंगी तरीन फिल्म बन गई। भारतीय मीडिया की रिपोर्ट के मुताबिक फिल्म का बजट 600 करोड़ भारतीय रुपए तक पहुंच गया है, जो कि भारतीय फिल्म इंडस्ट्री में एक नया रिकॉर्ड है। Prabhas ने अपने एक हालिया इंटरव्यू में बताया कि इस फिल्म को बैनुल अक़वामी नाजरीन को मद्देनज़र रखते हुए बनाया गया है और इंडस्ट्री के बेहतरीन फनकारों को कास्ट में शामिल किया गया है, जिसकी वजह से फिल्म का बजट बढ़ गया है। याद रहे कि फिल्म kalki 2898 AD की पहली झलक अमेरिका के comic con फेस्टिवल में सामने आई थी। इस फिल्म में अमिताभ बच्चन और कमल हासन जैसे लेजेंडरी अदाकार भी एक्शन में नजर आएंगे। इस फिल्म की शूटिंग तेलुगु जुबान में की गई है, लेकिन इसे हिंदी, मलयालम, तमिल, कन्नड़ा और इंग्लिश जबान में भी पेश किया जाएगा।